पर सियासत थमने का नाम नहीं ले रहा है। स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव ने Hasdeo Aranya बचाओ आंदोलन को समर्थन दिया तो BJP ने बघेल सरकार से अपना स्टैंड साफ करने की मांग की। वहीं Congress का कहना है कि पूर्व मंत्री बृजमोहन अग्रवाल का बयान भाजपा की अवसरवादी राजनीति को दर्शाता है।
Hasdeo Aranya में पेड़ों की कटाई और कोयला खनन का विरोध कर रहे ग्रामीणों की लड़ाई में अब भाजपा भी कूद पड़ी है। भाजपा के पूर्व मंत्री बृजमोहन अग्रवाल और केदार कश्यप ने प्रदेश सरकार को घेरा। भाजपा ने पूछा कि क्या छत्तीसगढ़ सरकार के पर्यावरण स्वीकृति के बिना जंगलों की कटाई और कोयले के लिए खनन हो सकता है? सरकार आदिवासी और जंगल को बचाना चाहती है तो अपने अधिकारों का प्रयोग करते हुए परियोजना को रद्द करे। भाजपा ने मुख्यमंत्री और राज्य सरकार से जवाब मांगा है।
देखिए, बिना राज्य सरकार की अनुमति के वृक्षों को नहीं काटा जा सकता। अंतिम अनुमति राज्य सरकार की होती है। कोई छत्तीसगढ़ की सरकार की धरती पर काम आकर केंद्र सरकार नहीं करेगी और इसलिए राज्य सरकार पूरे प्रदेश को गुमराह करने का काम कर रही है। अगर राज्य सरकार चाहे तो अपनी पर्यावरण अनुमति निरस्त कर कर और इसको पूरी तरह रोक सकती है।
Hasdeo Aranya मामले में प्रदेश सरकार अब हसदेव बचाने आंदोलनरत आदिवासियों के साथ खड़ी नजर आ रही है। मामले में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने मंत्री टी एस सिंहदेव का समर्थन किया। सी एम ने मामला केंद्र के पाले में डालते हुए कहा कि केंद्र सरकार ने ही अलॉटमेंट किया है, सारी स्वीकृतियां केंद्र ने दी है। Congress का कहना है कि खदान आवंटन का काम मोदी सरकार ने किया है और सहमति तत्कालीन रमन सरकार ने दी थी।
आदरणीय मुख्यमंत्री जी का स्टेटमेंट इसके लिए पर्याप्त है। कोल ब्लॉक की अलॉटमेंट केंद्र सरकार कहती है, पर्यावरणीय सहमति केंद्र सरकार देती है, यो मेजर मिनरल का टोटल जो कंट्रोल है वो केंद्र सरकार के हाथों है। तो Chhattisgarh में भारतीय जनता पार्टी के नौ लोकसभा के और एक राज्यसभा की सांसद है। मुझे ऐसा लगता है कि एक बार तो कम से कम देश के परम सम्माननीय प्रधानमंत्री जी को जाके इनको मिलना चाहिए। अगर इनकी आपत्ति है तो आपत्ति दर्ज तो कराना चाहिए। दिल्ली जा करके अपनी बात कहने की हिम्मत भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के पास क्यों नहीं है, ये प्रदेश की जनता जानना चाहती है।
कई महीनों से Hasdeo Aranya को बचाने के लिए संघर्ष कर रहे आदिवासियों के लिए प्रदेश में राजनीति अब मुखर हो गई। वहीं स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव ग्रामीणों के समर्थन में आ गए हैं। सी एम भूपेश बघेल ने भी मंत्री सिंहदेव की बातों का खुला समर्थन किया। आंदोलन की राजनीतिक में नफा नुकसान देखकर अब तक चुप बैठी भाजपा भी खुलकर मैदान में उतर गई। अब देखना ये होगा कि केंद्र और राज्य सरकार के टकराव के बीच Hasdeo Aranya के हित में क्या फैसला आता है।
I N H twenty four seven के लिए रायपुर से स्वप्निल गौरखेड़े की रिपोर्ट।